यहाँ हमें four three by seven divided by seven find करना है। तो देखो यहाँ एक mix fraction four three by seven है, तो इन दोनों को ऐसे तो हम डिवाइड नहीं कर सकते। तो सबसे पहले हम इस मिक्स फ्रैक्शन को सॉल्व कर लेंगे। अब फोर थ्री बाई सेवन को हम लिख सकते हैं four plus three by seven, mix fraction को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा four plus three by seven divided by seven. अब इसको हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो पहले हम इस ब्रैकेट को सॉल्व कर लेंगे। अब देखो यहाँ एक फ्रैक्शन है और यहाँ सिर्फ फोर है। अब फोर को हम लिख सकते हैं फोर बाई वन, तो ये भी फ्रैक्शन बन गया। अब इन दोनों फ्रैक्शन को ऐड करने के लिए पहले हमें इनका डिनोमिनेटर सेम करना पड़ेगा, तभी हम दोनों को ऐड कर सकते हैं। अब डिनोमिनेटर सेम करने के लिए हम करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, तो हमें मिलेगा four into seven plus three के साथ मल्टीप्लाई होगा वन और डिनोमिनेटर में आ जाएगा इन दोनों का product which is one into seven और बाहर आ गया डिवाइडेड बाय सेवन। अब इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा सेवन फोर ज़ा twenty eight plus three by seven divided by seven. अब ट्वेंटी एट के साथ थ्री ऐड करेंगे तो हमें मिल गया थर्टी वन, तो ये हो गया thirty one by seven divided by seven. अब देखो यहाँ एक फ्रैक्शन है और यहाँ सिर्फ सेवन है, तो इसको ऐसे तो हम डिवाइड नहीं कर सकते। अब सेवन को हम लिख सकते हैं सेवन बाय वन, तो ये एक फ्रैक्शन बन गया। अब दो फ्रैक्शन को डिवाइड करने के लिए हम फर्स्ट फ्रैक्शन को ऐसे ही लिखते हैं, डिवाइड के जगह हम करते हैं मल्टीप्लाई और फिर नेक्स्ट फ्रैक्शन का हम रेसिप्रोकल ले लेते हैं। अब सेवन बाय वन का रेसिप्रोकल मतलब उसका उल्टा हो जाएगा वन बाई सेवन। सेवन ऊपर था तो यहाँ सेवन नीचे आ गया और वन चला गया ऊपर, तो thirty one by seven divided by seven by one हमें मिल गया thirty one by seven into one by seven. अब इन दोनों फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करने के लिए हम न्यूमरेटर्स को साथ में मल्टीप्लाई करेंगे और डिनोमिनेटर्स को साथ में मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये होगा thirty one into one by seven into seven which is equal to thirty one by forty nine. तो इसका आंसर हमें मिल गया thirty one by forty nine. Therefore four three by seven divided by seven हो गया thirty one by forty nine.